नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि Prabhas की फिल्म सलार लगातार Box Office पर जो है तहलका मचाए हुए हैं, लगातार जो है बड़े कलेक्शन करती नजर आ रही है। और इसी बीच अब आपको बता दें कि वर्ल्ड वाइड 600 करोड़ तो अकेले हिंदी में 150 करोड़ का आंकड़ा जो है सलार की जो है Prabhas की फिल्म सलार ने पार कर दिया है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, जो है काफी हाई एक्शनदार फिल्म है सलार और लोग उसे बेहद ज्यादा पसंद कर रहे हैं। फिल्म dunki भी है इस वक्त सिनेमाघरों में, अन्य फिल्म भी है, लेकिन सलार का जलवा लगातार जारी है और Box Office पर ताबड़तोड़ कमाई जो है सलार करती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि लोगों को फिल्म की स्टोरी, फिल्म की कहानी, फिल्म का सॉन्ग, फिल्म के डायलॉग्स बहुत ज्यादा पसंद आ रहे हैं। और अभी भी, और सिर्फ आपको बता दें कि वीकेंड्स नहीं, सैटरडे और संडे नहीं बल्कि मंडे में भी फिल्म जोरदार कमाई कर रही है और लोग जो है फिल्म को जा रहे हैं, देख रहे हैं और Prabhas की एक्टिंग और फिल्म में एक्शनदार सीन्स जो है उसकी तारीफों के पुल बांधते हुए नजर आ रही है। फिल्म को लेकर लगातार अगर आप देखेंगे तो लोगों के बहुत ही अच्छे रिएक्शंस एंड रिव्यूज मिल रही हैं। लोग काफी ज्यादा खुश हैं कि इतनी अच्छी फिल्म जो है इतने दिनों बाद एक बार फिर से देखने के लिए मिली है, क्योंकि फिल्म जबरदस्त तरीके से अगर आप कहेंगे कि Box Office पर कब्जा जमाए हुए है। हम सिर्फ हिंदी बेल्ट की अगर आपको बात बताएं तो सिर्फ हिंदी में 150 करोड़ का आंकड़ा जो है फिल्म ने पार कर लिया है और Prabhas ने बैक टू बैक कई सारे सुपर डुपर हिट्स फिल्म दिए हैं, चाहे वो बाहुबली हो, बाहुबली 2 हो, या फिर अगर आप देखेंगे कि अभी सलार हो, आदि पुरुष हो, सभी ने जो है Box Office पर तहलका मचा रखा था। अब ऐसे में अब ये फिल्म जो है के जी एफ 1, बाहुबली 1, पुष्पा 1 को पीछे छोड़ते हुए, अ, जो है प्रशांत नील के निर्देशन में बनी इस फिल्म सलार ने बीते साल की अगर हम बात कर ले तो सफलतम पैन India फिल्मों में से एक अब ये साबित हुई है। और इस फिल्म ने अकेले हिंदी में ही अगर आप कहेंगे कि 150 करोड़ से ज्यादा का कारोबार जो है कर लिया है। अब ऐसे में Salaar पार्ट 1 सीज फायर का निर्देशन प्रशांत नील ने किया और इसमें Prabhas, श्रुति हसन, पृथ्वीराज सुकुमार और जगपति बाबू जैसे कलाकार मुख्य भूमिकाओं में हैं। विजय किरंगदूर इसके निर्माता है और फिल्म सिनेमाघरों में शानदार प्रदर्शन कर रही है। अगर स्टोरी की हम बात कर ले तो आपको बता दें कि ये कहानी जो है, ये कहानी है दोस्ती से दुश्मनी में तब्दील, अ, हुई आप कह सकते हैं कहानी है, जहां पर शुरुआत इस फिल्म की तो दोस्ती से होती है, एक ऐसी अटूट दोस्ती जिसे कोई नहीं तोड़ सकता है, जो एक दूसरे के लिए स्टैंड लेते हैं, एक दूसरे के लिए खड़े होते हैं, एक दूसरे के लिए मर मिटने के लिए तैयार होते हैं, एक दूसरे के लिए जंग लड़ने के लिए तैयार होते हैं। एक ऐसा दोस्त जहां पर अगर आप करेंगे Prabhas की बात करें कि Prabhas का जो रोल है वो ये रोल है कि वो अपने दोस्त के ऊपर जान निछावर करने से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि उनकी जो माँ है वो चाहती है कि वो ज्यादा खून खराबे में इन्वॉल्व ना हो, वॉयलेंस से दूर रहे। लेकिन जब जब दोस्त बुलाता है तब तक सलार जो है यहाँ पर अगर आप कहेंगे कि Prabhas जो है वो, अ, उनकी मदद करने के लिए चले जाते हैं। और फिल्म के एंड में एक बड़ा ही ट्विस्ट, अगर आप कहेंगे एक बड़ा ट्विस्ट देखने के लिए मिलता है, जिसके बाद फिल्म को वहीं पर खत्म कर दिया जाता है। अब लोगों के दिमाग में दो सवाल रह गए, जो सवाल फिल्म के अंत में भी पूछे गए थे और सवाल अब श्रुति हसन का भी है, क्योंकि इस फिल्म में उनको बचाने के लिए जो है फिल्म में एक एक्शन की शुरुआत होती है और अब भी ये सस्पेंस है कि श्रुति को बचाने के लिए सब कुछ क्यों किया जा रहा है, जबकि पूरे फिल्म में श्रुति के फादर विलन्स के साथ मौजूद रहते हैं। अब ऐसे में कई तरह के सवाल हैं, कई तरह के किरदार है, काफी ट्विस्ट एंड टर्न है। फर्स्ट हाफ में तो आप आप कह सकते हैं एक तरह से आप एक रोलर कोस्टर राइड में होंगे, जहां पर आपको ये नहीं समझ में आएगा कि अब इसके बाद नेक्स्ट क्या है, अब कौन से किरदार है और क्या हो रहा है। और इसके बाद सेकंड हाफ में आपको समझ आएगा कि एक दोस्ती है जो कि दुश्मनी में तब्दील हो जा रही है और दोनों दोस्तों को भिड़ाने के लिए एक पुराना, अगर आप कहेंगे कि कोई व्यक्ति है, लेडी है जो कि अपना हिसाब चुकता करना चाहती है और वो दोनों को आमने सामने लाना चाहती है। अब काफी अगर आप कहेंगे स्टोरी में कई सारी चीजें जो है फिल इन द ब्लैंक्स की तरह है, जहां पर यह नहीं पता है कि इस ब्लैंक्स में क्या फिल करना है और ये सेकंड पार्ट में ही जो है क्लियर हो पाएगा। और जिस तरीके से बाहुबली भी इनकी एक फिल्म थी जिसने सेकंड पार्ट के लिए लोग ईगरली वेट कर रहे थे कि पता नहीं क्या आएगा, क्यों ऐसा हुआ, एक बड़ा क्वेश्चन मार्क था। उसी तरीके से अब सलार ने जो इंटरेस्ट क्रिएट किया है पार्ट वन ने, अब टू के लिए लोग बेसब्री से इंतजार करने वाले हैं कि सेकंड पार्ट में जो है क्या होने वाला है, सेकंड पार्ट में क्या ट्विस्ट एंड टर्न्स जो है होने वाले हैं। और केजीएफ भी इनके निर्देशन में बनी थी और वो भी एक बहुत धमाकेदार फिल्म थी। चैप्टर वन चैप्टर टू हो चुका है, अब चैप्टर थ्री के लोग जो है इंतजार कर रहे हैं। अब सलार का भी पार्ट टू जो है अब वेटिंग लिस्ट में लोगों के है। अब ऐसे में फिल्म बहुत बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है, ये कहना गलत नहीं होगा। फिल्म बहुत अच्छा कमा रही है, Box Office पर कमाल कर रही है और ऐसे में Salaar part one ceasefire box office पर अपना दबदबा जो है लगातार बनाए हुए हैं। और ये बहुत बड़ी बात है कि फिल्म इतना अच्छा प्रदर्शन कर रही है जबकि shahrukh khan की फिल्म dunki भी सिनेमाघरों में है, लेकिन इसके बाद भी सारी फिल्मों को पछाड़ कर Prabhas की फिल्म लगातार जादुई कमाई करती हुई नजर आ रही है। हिंदी बेल्ट में ही सिर्फ डेढ़ सौ करोड़ का आंकड़ा ये पार कर रही है, वर्ल्ड वाइड में छह सौ करोड़ का आंकड़ा जो है वो पार हो चुका है। और ऐसे में अगर आप देखेंगे तो Prabhas की फिल्म लगातार जो है धमाकेदार सभी रिकॉर्ड को तोड़ते हुए शानदार एंट्री के साथ आगे बढ़ती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि फिल्म ने पहले दिन ही वर्ल्ड वाइड में अगर बात करें, पहले दिन की कमाई की बात करें तो फिल्म ने पहले दिन ही वर्ल्ड वाइड Box Office पर एक सौ अठहत्तर दशमलव सात यानी 179 अगर राउंड फिगर में हम बात करें कि करोड़ का जो कमाई है वह पहले दिन ही कर ली थी। और रिलीज के दस दिन बाद यह फिल्म Box Office पर असाधारण पकड़ जो है बनाई हुई है। वर्ड ऑफ माउथ भी फिल्म को बहुत अच्छा मिला है, रिस्पॉन्स भी फिल्म का बहुत अच्छा मिल रहा है और लोग सिर्फ सैटरडेज एंड संडेज नहीं बल्कि मंडे को भी जाके फिल्म को देख रही हैं, स्टोरी लाइन समझने की कोशिश करें और उसके बाद इसके लिए रिव्यू भी लिखते हुए नजर आ रहे हैं। बेटर डायरेक्शन, बेटर अगर आप कहेंगे कि script, better action, better dialogue delivery, काफी कुछ इसमें मौजूद है। और अगर आप कहेंगे कि कई सारे लोग इसको फाइव में से फोर एंड हाफ स्टार तक देते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि केजीएफ जैसी एक्शनदार फिल्म जो है इसमें बनाई गई है, काफी ज्यादा एक्शन है और रोलर कोस्टर राइड वाली एक स्क्रिप्ट है, कहानी है जो कि आपको एंड तक अपनी सीट को छोड़ने से पहले जो आपको दस बार सोचना पड़ेगा कि कहीं कोई ट्विस्ट एंड टर्न या कभी कोई जो है सीन मिस ना हो जाए, क्योंकि बहुत बेहतरीन तरीके से इस फिल्म को बनाया गया है, एक दोस्ती को दर्शाया गया है और आने वाले अब पार्ट का इंतजार लोगों में और भी अगर आप कहेंगे कि बेसब्री से लोग कर रही हैं। और ये कहना गलत नहीं होगा कि सलार की पार्ट वन ने सलार की पार्ट टू के लिए भी रास्ता बहुत बेहतर तरीके से साफ कर दिया है और कहीं ना कहीं सलार जिस तरीके से आगे बढ़ रही है, ये कहना गलत नहीं होगा कि आने वाले टाइम में वर्ल्ड वाइड ये थाउजेंड करोड़ का आंकड़ा भी जो है पार कर सकती है, क्योंकि 600 करोड़ का आंकड़ा तो अभी फिल्म ने पार कर लिया है। ऐसे में आपको बता दें कि होम्बले फिल्म्स से आने वाली ये फिल्म यकीनन बीते साल की सबसे बड़ी और ओरिजिनल पैन इंडियन ब्लॉकबस्टर है, जिसने केजीएफ के चैप्टर वन, पुष्पा वन, बाहुबली वन जैसी बड़ी फिल्मों को पीछे छोड़ दिया है। इसने तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम और हिंदी में असाधारण प्रदर्शन जो है किया है। विदेशी बाजार में इसका प्रदर्शन और भी शानदार रहा है। सलार पार्ट वन सीज फायर के साथ अगर आप देखें, आपको बता दें कि सलार जो सीज फायर है इसका अगर आप बात करें कि हम उसका अगर पार्ट वन अगर आप देखेंगे तो बहुत बढ़िया देखने के लिए मिल रहा है और इसमें लगातार चौथी ब्लॉकबस्टर ये फिल्म के लिए रही है, जिसमें KGF chapter one, KGF chapter two, Kantara शामिल है। निर्देशक प्रशांत नील कहते हैं कि फिल्म सीरीज केजीएफ के बाद जो है उनसे बड़ी चीजों की उम्मीद की गई थी और उन्होंने सलार के जरिए दर्शकों की यह उम्मीद जो है पूरी तरीके से पूरी की है और ऐसे में इसी तरीके से जो फिल्म को आगे बढ़ाने का काम भी किया जाएगा। Film Salaar part one ceasefire ने दुनिया भर के Box Office पर 500 करोड़ रुपए की शानदार कमाई के साथ अपना दमखल साबित किया है और अभी भी सिनेमाघरों में जबरदस्त प्रदर्शन जो है कर रही है। फिल्म दूसरे हफ्ते में भी लोगों की पहली पसंद बनी हुई है और इसकी रफ्तार धीमी होने के मूड में नहीं है। निर्माताओं ने हाल ही में देश भर में प्रमुख राष्ट्रीय सिनेमा जो है श्रृंखलाओं में फिल्म की टिकट दरों को कम किया है। दर्शकों को फिल्म की मनोरंजन सामग्री काफी पसंद आ रही है और इस फिल्म की कहानी की अगली कड़ी सलार पार्ट टू शौर्यांश पर्वम के लिए मंच तैयार जो है उन्होंने कर दिया है। अब ये पार्ट वन पार्ट टू का ट्विस्ट जो है बरकरार रहेगा और फिल्म लगातार जो है अगर आप कहेंगे शानदार कमाई करती हुई Box Office पर आगे बढ़ रही है। और जैसा कि हमने बताया कि कई सारे लैंग्वेज में फिल्म को जो है डिलीवर किया जा रहा है और सबसे बड़ी बात है कि dunki से कम स्क्रीन जो है सलार को मिले हैं। dunki की अगर हम कंपैरिजन में बात कर ले तो सलार को काफी कम स्क्रीन मिलने के बावजूद भी dunki को पछाड़ कर सलार बेहतरीन प्रदर्शन Box Office पर करती हुई नए रिकॉर्ड बनाती हुई नजर आ रही है। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है विस्तार से बताया है कि पूरा मामला क्या है और अगर आपने भी देखी है सलार तो हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।